बिस्तर में जाते ही तुरंत पाँच मिनट में नींद आने का बेहतरीन सा उपाय बता रही हूँ दोस्तों आपको। जिनको भी नींद नहीं आती है, यानी insomnia की समस्या है, नींद ना आने की समस्या है, तो उनके लिए ये नुस्खा ऐसा है, सिर्फ आपको एक बार आजमाना है दोस्तों, और आपकी जो ये समस्या है ना नींद ना आने की, बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। पहले दिन से ही आपको बहुत अच्छी नींद आएगी। जैसे ही आप बिस्तर में जाएंगे ना, पाँच मिनट में ही आपको नींद आ जाने वाली है। तो इस नुस्खे को अपनाने के लिए आपको, आप जो सामग्री देख रहे हैं ना, हमारे पास है यहाँ पे तरबूज के बीज और खरबूजे के बीज, यानी वाटरमेलन सीड और मास्क मेलन सीड, दोनों आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। तो इसमें से हमें सिर्फ एक का इस्तेमाल करना है। मैं यहाँ पे आपको ये बताना चाह रही हूँ, दोनों में से अगर आपके पास कौन सा भी रखा है घर में तो उसी का इस्तेमाल कर लें आप। लेकिन अगर आपके पास नहीं है और आपको ये समस्या हो रही है, आप इसे खरीद कर और इसको आजमाना चाहते हैं ना, तो आप लेकर आए यहाँ पे मास्क मेलन सीड। ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करते हैं आपको तुरंत नींद लाने के लिए। इनके अंदर वो सारे विटामिन्स होते हैं दोस्तों, जो आपके दिमाग का स्ट्रेस होता है ना, उसको दूर कर देते हैं, मस्तिष्क में ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ा देते हैं, जो आपके मस्तिष्क को शांत रखता है, और जो हार्मोन्स नींद लाने में फ़ायदेमंद है ना दोस्तों, उनको भी ये एक्टिव कर देता है। तो ये आपको जो है बेहतरीन नींद दिलाने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आप बाज़ार से ख़रीद कर लाना चाहते हैं तो खरबूजे के बीज आप घर में ले आएँ। अब इसका बनाने का तरीका, खाने का तरीका और इसको आपको कितनी मात्रा में लेना है, सारी चीज़ें आगे मैं आपको बताती रहूँगी साथ साथ। तो आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखना, जिससे कि आपको जो प्रॉब्लम हो रही है ना, उससे आपको छुटकारा मिल सके। तो यहाँ पे हमने डाले हैं कढ़ाई के अंदर जो मास्क मेलन सीड लिए थे ना, वो डाल लिए हैं। अब आप इसको अगर आपको पसंद हो ना तो एक चम्मच घी डालकर भी फ्राई कर सकते हो। जिनको घी पसंद नहीं है वो इसे ऐसे ड्राई रोस्ट भी करके ले सकते हैं। इसमें कम से कम धीमी आंच पे आपको दो मिनट का टाइम लगेगा। जब आपको लगे ये जो सीड है ये अच्छे से फूल जाते हैं और साथ ही साथ इनका कलर हल्का सा चेंज हो जाता है, बस इतना ही आपको सेकना है। ऐसा करने से क्या होगा, एक तो ये ख़राब नहीं होंगे और दूसरा आपको खाने में टेस्टी भी लगेंगे और फ़ायदे तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। लेकिन यहाँ पे एक बात मैं आपको और बता रही हूँ दोस्तों, जब भी आप इन्हें ख़रीद कर लेकर आएंगे ना, तो एक बात आपको ध्यान रखनी है, ये जो बीज है ना खरबूजे के, ये ख़राब होने लग जाते हैं, क्योंकि दुकान में कई बार काफ़ी समय तक रखे रखे इनके अंदर स्मेल हो जाती है या फिर कीड़े लगने के कारण इनमें आपको हल्की फुल्की सी झुंझुनी सी जो होती है वो दिखाई देगी, इनमें स्मेल आएगी। तो आप जब भी इनको ख़रीद कर लेकर आए ना तो आप पहले चेक कर लें दुकान वाले से बोलकर कि ये ख़राब ना हो, क्योंकि ख़राब होते हैं ना, इनमें स्मेल आती है तो खाने में बड़े बेकार लगते हैं, आपको बाएंगे नहीं और एकदम सस्ते भी नहीं आते हैं कि बिल्कुल सस्ते आते हैं आप फेंक कर दूसरे ले आए, नहीं, बिल्कुल नहीं। जब आप इन्हें खरीद कर लेकर आएंगे ना तभी आप सावधानी पूर्वक इन्हें देखकर अच्छे से और फिर लेकर आए। आप इन्हें खाकर भी देख सकते हो कच्चे, तो खाने से भी आपको टेस्ट का पता लग जाएगा। कई बार ये काफ़ी टाइम तक रखे रहने के कारण कड़वे भी हो जाते हैं, तो आपको कड़वे नहीं लेकर आने हैं। अब स्टोर करने के लिए आपको बता रही हूँ, जैसे हमने ये एक बार यहाँ पे रोस्ट करके ले लिए हैं, चाहे आप घी के साथ में रोस्ट करें या फिर ड्राई रोस्ट। इनको क्या करेंगे, पहले आप बिल्कुल अच्छे से प्लेट में फैलाकर ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद में किसी जार में भरकर रख लें और रोज़ाना आपको शाम के टाइम खाना खाने के बाद में एक चम्मच भरकर और खाना है। आप थोड़े थोड़े बीज मुंह में डालें, अच्छे से चबाकर खाएं। ऐसा नहीं एक चम्मच एक बार में डाल लिया और तुरंत ही आपने उसको चबाकर खा लिया, नहीं, एक चम्मच अलग से कटोरी में निकाल लें और फिर आप उनको थोड़े थोड़े लेकर अच्छे से चबाकर खाएं। तो इस तरीके से आपको रोज़ाना एक चम्मच खाने हैं। जो आपका सोने का टाइम है उससे एक आध घंटे पहले, और इसको आप लगातार कम से कम दस दिन आजमा कर देखना। अगर आपको फ़ायदा मिल रहा हो ना तो आप इसे कुछ दिन लगातार खा सकते हैं, लेकिन जिनका बीपी लो रहता है ना वो इसको इस्तेमाल ना करें। अब अगला नुस्खा और बता रही हूँ। कई बार क्या होता है, हमें टेंशन के कारण सिर बहुत ज़्यादा दुखता है, सिर जो है हमारा एकदम ऐसे भारी भारी रहता है, नींद अच्छी नहीं आती है, तो उसमें आपको ये नुस्खा है ये भी बेहद फ़ायदा देगा और दोनों नुस्खे आप एक साथ आजमा सकते हो। तो ये हमने जो लिया है ना, ये हमारे पास है दोस्तों चंदन पाउडर। चंदन पाउडर आपको पता ही है, दिमाग को शांत रखने वाला, शीतलता प्रदान करने वाला और ठंडी तासीर का होता है दोस्तों। इसको अगर आप इस्तेमाल करते हैं ना तो आपको पहले दिन से ही इसका फ़ायदा पूरा पूरा मिलेगा। तो आपको ले लेना है आधा चम्मच चंदन पाउडर। ये नुस्खा भी आपको शाम को ही जो है अपनाना होगा। आधा चम्मच चंदन पाउडर लेकर इसमें आप थोड़ा सा पानी डालकर और इसको कम से कम दस मिनट के लिए साइड में रखकर छोड़ दें इस तरीके से भिगोने के बाद में। तो उससे क्या होगा, ये अच्छे से घुलकर तैयार हो जाएगा। जैसे हमने अभी तुरंत घोल कर लिया है ना, तो इसमें आपको पानी अलग और ये पाउडर अलग से दिखाई देने लगता है, क्योंकि ये लकड़ी होती है और इसको जब पीस कर बनाया जाता है तो ये बहुत ही लाइट वेट सा बुरादा बनकर तैयार होता है, जो चंदन पाउडर होता है। ये एक आप क्या कर सकते हैं, बाज़ार से खरीद कर लेकर आएँ तो चंदन की साबुत लकड़ी खरीद कर ला सकते हो, उसे घिस कर लगा सकते हो, तो वो एकदम स्मूथ बन जाता है। और पाउडर अगर आप लेकर आते हैं तो उसको आपको थोड़ी सी देर घोल कर रखना होगा, तभी सही से ये पेस्ट बन पाएगा। और फिर आपको क्या करना है, इसको सोने से पहले अपने माथे पर इस तरीके से लेप कर लेना है। आप देखेंगे दोस्तों, आपको तुरंत ही सिर के भारीपन में, स्ट्रेस में सिर जो आपका आपको नींद नहीं आने देता है, आपका चिड़चिड़ापन है, वो पूरा दूर होने लग जाएगा और पहले दिन से ही आपको अच्छी नींद आनी जो है शुरू हो जाएगी। दोनों नुस्खे आप दस दिन तक आजमा कर देखना, शाम को आजमाना है, लेप करके आप सो जाएं, रात भर पड़ा रहने दें या फिर आप एक आध घंटे के बाद में इसे नॉर्मल पानी के साथ में हटा भी सकते हो। तो इस तरीके से अपना कर देखना। अगर आपको वीडियो पसंद आता है ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और आज का नुस्खा आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि और भी अच्छे अच्छे नुस्खे आपको मिलते रहें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।